OPS Himachal Pradesh में कर्मचारियों की एक बहुत लंबे समय से एक मांग चल रही है। मैंने पहले भी स्पष्ट किया है, जब इस OPS के कॉन्सेप्ट को हिमाचल प्रदेश में लागू करने की बात आई थी, उस वक्त कांग्रेस पार्टी की सरकार वीरभद्र सिंह जी के नेतृत्व में थी, हमारी सरकार नहीं थी। केंद्र से हमारी सरकार ने इस ऑप्शन को भेजा, लेकिन स्वीकार उन्होंने किया और संभवतः पूरे देश भर में हिमाचल पहला प्रदेश था शायद जिसने OPS की ऑप्शन को एक्सेप्ट किया। एक बात। दूसरी बात, हम कर्मचारियों के लिए सदैव खुले रहे। जो बातें कर्मचारियों के विभिन्न वर्गों के माध्यम से हमारे तक पहुँची और जो इश्यूज उनके थे, एक एक को सुन करके उसका समाधान किया और ऐसे में चार वर्षों में कोई भी कर्मचारियों का कोई आंदोलन, कोई भी इस प्रकार का नाराजगी का माहौल जो है प्रदेश में कहीं भी देखने को नहीं मिला, क्योंकि उनके ड्यूज समय पर जो देने चाहिए थे हमने समय पर दिए हैं। कोविड की स्थिति होने के बावजूद भी कर्मचारियों के ड्यूज भी दिए, कर्मचारियों के एक दिन की सैलरी डिले नहीं की हमने, एक दिन के लिए पेंशन डिले नहीं की। ऐसी परिस्थिति में जिस मांग को लेकर के हमारे सामने आए हैं, मैंने विधानसभा के अंदर एक बार नहीं अनेक बार कह दिया कि इस संदर्भ में हम जो उनका सुझाव है, जो उनकी बात है, उसको सुनने के लिए तैयार है, हमें कोई आपत्ति नहीं है। और हमने समाधान क्या हो सकता है उसके लिए उनकी ओर से आग्रह आया था कि एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की जाए। वो कमेटी हमने चीफ सेक्रेटरी की अध्यक्षता में कॉन्स्टिट्यूट की है। अपनी बात उनके पास भी रखी जा सकती है। और आज जब आंदोलन के लिए उनने कॉल दिया है तो हमने कहा कि आप आए हैं, आपका स्वागत है, आप अपनी बात को लेकर के जो बात कहनी है वो कहिए, लेकिन 10-15 प्रतिनिधि जो आपके प्रमुख हैं, जो आना चाहते हैं वो आए, बात करें। लेकिन उन्होंने 103 के पास आकर के असेंबल होकर के वहां पर ट्रैफिक को जाम किया, आना जाना शिमला का आपको मालूम है कि कितना कठिन हुआ, लोगों को परेशानी हुई है उस कारण से। और उसके बाद पुलिस के साथ भी स्कफल करने की कोशिश की। कर्मचारी हैं वो, और मैं आज भी उनके साथ यही कहना चाहता हूं, अपनी मांग करिए, लेकिन मेहरबानी करके आप कर्मचारी हैं सरकार के, और ऐसे में सरकार के खिलाफ आप अपनी बात जितनी शालीनता से कह सकते हैं कहिए, लेकिन जिस भाषा में कुछ लोग बात करने की कोशिश कर रहे हैं वो उचित नहीं है, एक कर्मचारियों के लिए किसी भी तरह से उचित नहीं है। हमने चीफ सेक्रेटरी को भेजा कि उनसे बात करिए, उनके अगर प्रतिनिधि आकर के हमसे बात करना चाहते हैं उनको लेकर के आइए। हमने वरिष्ठ मंत्री सुरेश भारद्वाज जी को भेजा कि उनके कुछ लोग अगर मिलकर के हमारे पास मिलने के लिए आना चाहते हैं तो वो आए, उनकी बात सुनेंगे। लेकिन आंदोलन जो है उसको सस्पेंड करें। और आंदोलन के कारण वो भी कठिनाई में है, वो उनको भी परेशानी है और लोगों को भी परेशानी है। लेकिन उसके बावजूद उन्होंने अभी तक इस बात को लेकर के सुना नहीं। और जिस तरह से वो मांग कर रहे हैं कि मुख्यमंत्री आकर के उनके बीच में आई, वो संभव नहीं है। उनको इस बात को समझना चाहिए। उनकी बात सुनने के लिए हम उपस्थित हैं, जब बोलेंगे वो हम उनकी बात को सुनेंगे। लेकिन इस प्रकार से शर्त उनकी जिस प्रकार से रखी गई वो उचित नहीं है, मैं ऐसा मानता हूं। और दूसरी बात, वो राजनीतिक दृष्टि से राजनीतिक दृष्टि से खिलौना बनने की कोशिश कर रहे हैं, तो मैं समझता हूं कि वो भी उचित नहीं है। अपनी मांग कहने का अधिकार है, अपनी बात बात कह दी, उतना पर्याप्त है। और इसके बाद फिर मैं अंत में एक बार अपील कर रहा हूं आप सबके माध्यम से कि अपने जो प्रतिनिधि उनके हैं, उन प्रतिनिधि के साथ बात करने में हमको कोई भी कठिनाई नहीं है, लेकिन ये संभव नहीं है कि हम जाकर के वहां लोगों के बीच में जाकर के कोई बात करें। वो आना चाहते हैं, वो आए, अपनी बात कहें। और मेरा उनसे इसी बात को लेकर के सिर्फ इतना कहना है कि शांतिप्रिय ढंग से सारी चीज़ों को वो देखें और कहीं भी किसी को उनकी वजह से परेशानी नहीं होनी चाहिए और किसी और की वजह से भी परेशानी नहीं होनी चाहिए। कानून व्यवस्था को सहयोग करें, इतना मैं अपील करता हूं।
सर आज जो जो स्थिति आज बिगड़ी है सर लगता नहीं कि इंटेलिजेंस फेल्योर है।
सर राय
प्रशासनिक जो अधिकारी थे वो सही से सिचुएशन हैंडल नहीं कर पाए।
देखिए, ऐसा है, देखिए इसके इंटेलिजेंस फेलियर की मैं नहीं मानता हूं, तो हम एक्सपेक्ट करते हैं, उन्होंने एक लाख बोला था, यहां पर आठ और दस हजार के बीच में लोग पहुंचे।
सर उनकी तरफ से राय ये भी आ रही है कि विधायक अपनी पेंशन छोड़े। अगर विधायक अपनी पेंशन छोड़ने के लिए।
देखिए, उनकी राय का, उनकी राय से चीजें चलेंगी ये संभव नहीं है।
बल प्रयोग हुआ है सर वाटर कैनन यूज हुआ है।
बल प्रयोग, प्रयोग इसको नहीं कहते। जब उनने सारा पुलिस के इसको जो है तोड़ा है और जिस प्रकार से वो किया है, पुलिस ने बहुत शांतिप्रिय ढंग से और संयम और सब्र के साथ काम लिया है। मैंने अभी भी कहा है कि हमको सब्र और संयम के साथ ही काम करना है और मैं उनसे इस बात के लिए आग्रह करता हूं कि आंदोलित होकर के इस प्रकार से समस्या का समाधान नहीं।